नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गाँधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय सतत शिक्षा विधालय प्रमाण पत्र कार्यक्रम पोषण एवं बाल देखभाल में सर्टिफिकेट CNCC CNCC दो बाल निगरानी सेवा का प्रबंधन। ख ड दो बाल विकास एक वर्ष की आयु में इकाई ग्यारह विकास को बढ़ावा देने के लिए खेल क्रियाएं इकाई की रूपरेखा। ग्यारह एक प्रस्तावना। हम सब बच्चों के साथ अंतःक्रिया करते हैं और अन्य लोगों को उनके साथ बातचीत करते देखते हैं और ऐसा करते हुए अनायास ही हम शिशुओं को उठाने, उनसे खेलने और बात करने का तरीका सीख जाते हैं। बच्चों से बात करते समय हम अक्सर अपने बात करने का ढंग बदल लेते हैं। हम अपने को उनके स्तर तक लाते हैं और छोटे तथा सरल वाक्यों में ही बात करते हैं। यह सब जानने और करने के बाद भी बच्चों की देखभाल करना एक जटिल कार्य होता है। बच्चों के विकास को प्रोत्साहित करने के लिए यह जरूरी है कि पालनकर्ता के पास पर्याप्त जानकारी और कौशल हो। पालनकर्ता के विकास की अवस्थाओं और उम्र के साथ बच्चों में उभरने वाली योग्यताओं की जानकारी होना आवश्यक है ताकि वह बच्चों की उम्र के अनुरूप खेल क्रियाएं आयोजित कर सके। ऐसी जानकारी अभिभावकों तथा शिशुगृह शाला पूर्व केंद्र कार्यकर्ता दोनों के लिए लाभप्रद है। इस विषय पर जानकारी होना शिशुगृह कार्यकर्ता के लिए खास तौर पर आवश्यक है, क्योंकि वह माता-पिता की अनुपस्थिति में बच्चों की देखभाल कर रही है और उसका बच्चों तथा उनके अभिभावकों के प्रति उत्तरदायित्व है। यदि घर में बच्चे की देखभाल में कुछ कमी रह गई हो, जैसे बच्चों को प्रेरित करने के लिए अनुभव प्रदान न करना अथवा समय पर टीका न लगाना, तो कार्यकर्ता को इनकी प्रतिपूर्ति करनी होगी। यदि कार्यकर्ता एक संवेदनशील व्यक्ति है तो माता-पिता अपने बच्चों को उसके पास पूरे विश्वास तथा भरोसे के साथ छोड़ सकेंगे। इकाई के पहले भाग में उन मनोवृत्तियों और कौशलों का वर्णन है जो बच्चों के साथ कार्य करने वाले किसी भी व्यक्ति में होने चाहिए। इस भाग को पढ़ने के बाद आप अपने कौशलों एवं मनोवृत्तियों को और अच्छी तरह से पहचान सकेंगे तथा आपको जिन कौशलों को विकसित करना है उनके प्रति जागरूक हो सकेंगे। इस भाग में की गई चर्चा केवल शिशुओं की देखभाल से ही संबंधित नहीं है, अपितु सभी उम्र के बच्चों की देखभाल के लिए उपयोगी है। इकाई के दूसरे भाग में एक वर्ष तक के शिशुओं के लिए खेल क्रियाओं का वर्णन है। शिशु की उम्र के साथ-साथ खेल क्रियाएं बदलती रहती हैं। भिन्न-भिन्न आयु के शिशुओं के लिए क्रियाएं भिन्न-भिन्न होती हैं।
उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप टाइम्स पालनकर्ता की उन मनोवृत्तियों का वर्णन कर सकेंगे जो बच्चों की उचित देखभाल में सहायक होती है। टाइम्स उन कौशलों का चयन कर सकेंगे जो पालनकर्ता के लिए अनिवार्य है। टाइम्स शिशुओं के लिए उचित खेल सामग्री का चुनाव कर सकेंगे। टाइम्स शिशुओं के लिए खेल क्रियाओं का आयोजन कर सकेंगे और टाइम्स शिशुओं के लिए कुछ खेल सामग्री बना सकेंगे। ग्यारह। दो पालनकर्ता की मनोवृत्तियों। बच्चों की उचित देखभाल करने के लिए सर्वतोमुखी व्यक्तित्व होना अति आवश्यक है। पालनकर्ता को संवेदनशील, विश्वस्त और लचीला होना चाहिए और साथ ही उसका दृष्टिकोण बालकेंद्रित होना चाहिए। ऐसी मनोवृत्ति किस प्रकार पालनकर्ता के लिए सहायक सिद्ध होगी, आइए अब हम इसके बारे में पढ़ें। 11 फरवरी 2001 संवेदनशीलता एक संवेदनशील पालनकर्ता को बच्चों की ज़रूरतों का आभास होता है और वह यह समझती है कि यदि एक बालिका कोई विशेष व्यवहार कर रही है तो वह ऐसा क्यों कर रही है। उदाहरणतः वह यह जान जाती है कि बालिका चिड़चिड़ी है, भूखी है, दर्द से परेशान है या उपेक्षित महसूस कर रही है। वह यह भी समझती है कि यदि एक चार वर्षीय फुर्तीला बालक उदासीन बैठा है तो इसका अवश्य ही कोई कारण है। दूसरे शब्दों में, वह बच्चों की भावनाओं और क्रियाओं के प्रति संवेदनशील होती है। बच्चों का मनोभाव भांप कर पालनकर्ता उस समय का फायदा उठा सकती है, जब बच्चे सतर्क, क्रियाशील और मैत्रीपूर्ण हों। ऐसे समय पर पालनकर्ता उन्हें प्रेरित करने के लिए अनुभव प्रदान कर उन्हें कुछ सीखने में मदद कर सकती है। इस बात से दूसरा तथ्य उभरता है। एक संवेदनशील पालनकर्ता यह जानती है कि प्रत्येक बच्चा दूसरे बच्चों से भिन्न है। हर एक का एक अलग व्यक्तित्व है और एक की तुलना दूसरे से नहीं करनी चाहिए। वह बच्चों को जैसे वे हैं, उसी रूप में स्वीकार करती है। आथा सब पर समान ध्यान देती है। केंद्र में बेहद से बच्चों की देखभाल करते हैं। मकिन है कि पालनकर्ता को कच बच्चे अन्य बच्चों की अपेक्षा ज्यादा अच्छे लगते हों। उसकी इस पसंद से अन्य बच्चों के प्रति उसके व्यवहार में बदलाव नहीं आना चाहिए, अर्थात उसे बच्चों के प्रति पक्षपात नहीं करना चाहिए। उसे शरारती बच्चों की अवहेलना नहीं करनी चाहिए। हर बच्चे को सीखने और पालनकर्ता से अंतःक्रिया के समान अवसर मिलने चाहिए। बच्चों के प्रति संवेदनशीलता पालनकर्ता को बच्चों की भावनाएँ महसूस करने में और उनके दुख तथा खुशी में शामिल होने में मदद करती है। दूसरे शब्दों में, उसमें समानुभूति की भावना होती है।
इस भावना का होना इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे बच्चे महसूस करते हैं कि पालनकर्ता उन्हें समझती है और पसंद करती है। जब पालनकर्ता बच्चों को गोदी में उठाती है, उनसे बात करती है और उनके प्रति अनुक्रिया दिखाती है तो बच्चों को उसके स्नेह का बोध हो जाता है। पालनकर्ता का बच्चों के साथ व्यवहार और बातचीत करने का ढंग ऐसा होना चाहिए जिसमें बच्चों के प्रति अपनापन और स्वीकृति झलके। अगर बच्चे अपने को पालनकर्ता के साथ सुरक्षित महसूस नहीं करेंगे तो वह उनके विकास को प्रभावकारी रूप से बढ़ावा नहीं दे पाएगी। विकास में वैयक्तिक भिन्नताओं के कारण प्रत्येक बच्चे में भिन्न भिन्न कौशलों और गुणों का विकास होता है। इस कारण खेल क्रियाओं की सही व्यवस्था करना महत्वपूर्ण है। आदर्श रूप से पालनकर्ता को प्रत्येक बच्चे की योग्यता के अनुकूल खेल क्रियाएँ संगठित करनी चाहिए। केंद्र में यदि अधिक बच्चे हों तो यह कार्य थोड़ा कठिन हो जाता है। फिर भी कल्पना और दूरदर्शिता से पालनकर्ता प्रत्येक बच्चे की पसंद और आवश्यकतानुकूल खेल क्रियाओं का प्रबंध कर सकती है। खंड सात में हम इस पहलू पर विस्तार से चर्चा करेंगे। 11 फरवरी 2002 आत्मविश्वास एक ऐसी पालनकर्ता की कल्पना कीजिए जिसमें आत्मविश्वास न हो और जो संकट की घड़ी में धैर्य खो देती हो। आपके विचार में क्या वह ठीक प्रकार से बच्चों की देखभाल कर पाएगी? चिंता तथा तनावों से मुक्त एक प्रसन्नचित्त पालनकर्ता ही बच्चों की ओर पूरा ध्यान दे पाएगी। वह परिस्थिति के अनुसार सही निर्णय ले पाएगी और होशियारी से कठिन स्थिति का सामना कर पाएगी। एक विश्वस्त पालनकर्ता बच्चों के साथ प्रसन्नचित्त ढंग से अंतःक्रिया करती है और उनके साथ अत्यंत सहजतापूर्वक समय व्यतीत करती है। आत्मविश्वास के साथ परिस्थितियों का मुकाबला करने की पालनकर्ता की क्षमता और सुरक्षा की भावना उसके व्यवहार से झलकती है, जिसके कारण बच्चे उसके साथ रहते हुए अपने आसपास का अधिक उत्सुकता से अन्वेषण कर सकते हैं। ग्यारह दशमलव दो तीन लचीलापन। लचीलेपन से तात्पर्य है सुझावों के प्रति उदार होना तथा बच्चों की आवश्यकताओं और रुचि को ध्यान में रखते हुए पूर्वनिर्धारित कार्य योजनाओं व देखभाल के ढंग को बदल देना। बच्चों की अपनी अलग अलग रुचि, पसंद और नापसंद होती है। संभवतः उनको पालनकर्ता द्वारा पूर्वनिर्धारित खेल क्रियाएँ पसंद न आए और वे कुछ और करना चाहते हों। इससे पालनकर्ता को परेशान नहीं होना चाहिए, बल्कि बच्चों की रुचि किस खेल क्रिया में है, उसे यह मालूम करने का प्रयास करना चाहिए। शाला पूर्व बच्चे बड़े उत्साह से बताएँगे कि वे क्या करने के इच्छुक हैं और पालनकर्ता को उनके सुझावों के प्रति उदार होना चाहिए।
दूसरे शब्दों में, जबकि बच्चों के लिए पालनकर्ता द्वारा तय की गई गतिविधियों की रूपरेखा होनी आवश्यक है, उनमें परिवर्तन के लिए स्थान होना भी जरूरी है। यानी कि उनमें लचीलापन होना आवश्यक है। क्रियाओं का मुख्य उद्देश्य बच्चों को स्वतंत्र रूप से अपने परिवेश का अन्वेषण करने देना और विचारों को अभिव्यक्त करने के अवसर देना है। पूरे दिन के कार्यकलाप की योजना सावधानीपूर्वक बनानी चाहिए ताकि उसकी रूपरेखा में लचीलापन आ सके। इस पहल का हम खंड सात में विस्तार से वर्णन करेंगे। ग्यारह दशमलव दो चार बालकेंद्रित होना पालनकर्ता का बालकेंद्रित होना आवश्यक है। बालकेंद्रित होने से तात्पर्य यह है कि बच्चों के लिए तैयार की गई क्रियाएँ और योजनाएँ उनकी क्षमताओं, रुचि और आवश्यकताओं के अनुरूप हों। बालकेंद्रित व्यक्ति में संवेदनशीलता और लचीलापन दोनों गुण होते हैं। बच्चों के साथ अंतःक्रिया में पालनकर्ता में बच्चों के प्रति उदासीनता और द्वेष की भावना नहीं आनी चाहिए। उसमें धैर्य होना अनिवार्य है। उसे अपने कार्य के लिए सकारात्मक भावना और प्रसन्नचित दृष्टिकोण रखना चाहिए। यदि पालनकर्ता बच्चों की उपलब्धियों में खुशी महसूस करेगी और उनकी खुशी में भागीदार होगी तो पालनकर्ता और बच्चों के बीच एक भावात्मक संबंध एवं घनिष्ठता स्थापित हो सकेगी। बच्चों के साथ आदरपूर्ण व्यवहार करने से बच्चे तनावमुक्त रहेंगे, उनमें आत्मविश्वास पैदा होगा और वे अपने महत्व को समझ सकेंगे। खेल सामग्री और खिलौने देते समय पालनकर्ता को उनके टूटने की चिंता नहीं करनी चाहिए। आपने ऐसा देखा होगा कि कई माता-पिता अपने बच्चों के लिए कीमती खिलौने तो खरीद देते हैं, परंतु बच्चों को उनसे खेलने तो क्या उन्हें छूने भी नहीं देते। इससे तो बेहतर होगा कि वे बच्चों के लिए सस्ते खिलौने खरीदें या घर में ही उनके लिए खिलौने बना लें। खेलने अथवा अन्वेषण के दौरान यदि बच्चों के कपड़े और खेलने की जगह गंदी हो जाती है तो सफाई रखने के लिए पालनकर्ता को उन्हें खेलने से रोकना नहीं चाहिए। खेलते समय बच्चे जो आनंद महसूस करते हैं, वह उनके कपड़ों की सफाई से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। बगीचे में खेलते समय बच्चे मिट्टी खोदे बिना नहीं रहेंगे और इस खेल में उनके कपड़े साफ नहीं रहेंगे। परंतु इस खेल में उन्हें जो मज़ा आता है, उसका तो कहना ही क्या। साथ ही साथ वे बहुत कुछ सीखेंगे भी। दूसरे शब्दों में, अगर बच्चों को साफ टाइम्स रखने का मूल्य उनकी अन्वेषण की इच्छा को दबाना है तो वह अवांछनीय है।
बच्चों को उनकी पसंद के आधार पर मुक्त रूप से खेलने देना चाहिए, बशर्ते कि वे दूसरों को और अपने आप को कोई नुकसान न पहुँचा रहे हों। खेल क्रिया समाप्त होने पर ही सफाई की ओर ध्यान देना चाहिए और इस कार्य में बच्चों की मदद भी ली जा सकती है। ग्यारह तीन माता पिता के साथ अंतःक्रिया। शिशुगृह और शाला पूर्व केंद्र के कार्यकर्ता का माता पिता से संपर्क बनाए रखना आवश्यक है। यदि अभिभावकों और कार्यकर्ताओं के बीच अच्छा संप्रेषण हो तो दोनों मिलकर सामूहिक रूप से बच्चों के लाभ के लिए कार्य कर सकते हैं। माता पिता से यह जानकर कि बच्चे घर पर कैसा व्यवहार करते हैं, कार्यकर्ता बच्चों को अधिक अच्छी तरह समझ सकते हैं। यह जानकर कि बच्चे केंद्र में कैसी क्रियाएँ करते हैं, माता-पिता भी उनका अधिक बेहतर पालन पोषण कर सकेंगे। माता-पिता से अच्छे संबंध बनाए रखने के लिए कार्यकर्ता का एक धैर्यवान श्रोता होना आवश्यक है। संभव है माता-पिता कार्यकर्ता के साथ बच्चे की देखभाल के बारे में कुछ बातचीत करना चाहें। ऐसे में बेहतर होगा कि कार्यकर्ता माता-पिता को निर्देश न देकर उन्हें सुझाव दे। एक कार्यकर्ता के रूप में उसे यह याद रखना चाहिए कि वह माता-पिता की भूमिका का प्रतिद्वंद्वी नहीं, परिपूरक है। अगर कार्यकर्ता बच्चों पर अपना पूरा हक समझने लगेगी तो उसमें और माता-पिता के संबंधों में कड़वाहट आ सकती है। खंड सात में आप इसके बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। केंद्र में काम करने वाले अन्य सदस्यों के साथ भी कार्यकर्ता को मैत्रीपूर्ण संबंध बनाने चाहिए। केंद्र में कार्यकर्ता और अन्य सदस्यों के बीच कटु संबंध बच्चों को भी परेशान कर देते हैं। ग्यारह दशमलव चार पालनकर्ता के कौशल। उचित मनोवृत्ति के साथ साथ पालनकर्ता का अपने कार्य में कुशल होना भी आवश्यक है। आइए अब हम पढ़ें कि केंद्र में कार्यकर्ता को क्या-क्या कार्य करने होते हैं और उनको करने के लिए उसमें किन कौशलों का होना आवश्यक है। यह जानकारी तालिका ग्यारह क में दी गई है। तालिका ग्यारह क शिशुगृह में पालनकर्ता द्वारा किए जाने वाले कार्य और संबंधित मान और कौशल। कौशल विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। ग्यारह दशमलव पाँच शिशुओं के लिए खेल क्रियाएँ। खेल क्रियाओं का वर्णन करने से पहले आइए पढ़ें कि बच्चों के लिए खेल सामग्री का चुनाव किस आधार पर किया जाना चाहिए। यह आवश्यक नहीं कि खिलौने और अन्य खेल सामग्री महँगी हो। बोतलों के ढक्कन, डिब्बे, पेड़ों की टहनियाँ, सीपियाँ, तिनके, कागज के टुकड़े यानी जो वस्तुएँ आम तौर पर बेकार समझी जाती हैं, बच्चों को उतनी ही रोचक लगती हैं।
घर में आसानी से उपलब्ध वस्तुओं से भी हम सुंदर सुंदर खिलौने बना सकते हैं। गुड़िया, झुनझुने, मुखौटे और कठपुतलियाँ थोड़ी सी मेहनत से घर पर ही बनाई जा सकती हैं। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। यह आवश्यक है कि खेल सामग्री बच्चों की उम्र के अनुरूप हो। उनकी योग्यता के अनुरूप होने पर ही कोई खेल क्रिया बच्चों के लिए अर्थपूर्ण बन सकती है। वही खेल सामग्री और भी उपयोगी हो जाती है यदि वह विभिन्न उम्र के बच्चों के लिए इस्तेमाल की जा सके। उदाहरण के लिए, बोतलों के विभिन्न रंगों के ढक्कन जहां एक और शुरू में एक वर्ष के बच्चे के लिए उठाने, पकड़ने और खेलने के काम आ सकते हैं, वहीं दूसरी ओर चार वर्ष की बालिका इनको रंग और आकार के आधार पर अलग-अलग समूहों में लगा सकती है। इसी प्रकार लकड़ी के गटके, ब्लाक से बच्चे घर, इमारत या रेलगाड़ी बनाकर खेल सकते हैं। इन गुटकों का इस्तेमाल आकार, रंग, नाप और अंकों के बारे में ज्ञान देने के लिए भी किया जा सकता है। मोती, पत्थर, रस्सी, पहिए, गेंद आदि इसी तरह की अन्य खेल सामग्री है जो बच्चों के खेलने के काम आ सकती है। खिलौनों का आकर्षक होना अनिवार्य है। खिलौने चमकीले होने चाहिए और अलग-अलग रंगों के होने चाहिए। साथ ही खिलौने ऐसे होने चाहिए जिन्हें बच्चे आसानी से पकड़ सकें और उनके साथ खेल सकें। हवा से भरे खिलौने, कपड़े या कागज की बनी गेंद, लकड़ी के धागे से खींचने वाले खिलौने, रंग-बिरंगे कपड़ों की बनी गुड़िया और कठपुतलियाँ आदि बच्चों को बहुत आकर्षक लगती है। खेल सामग्री खरीदते या बनाते समय यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि वह किसी भी प्रकार से बच्चों के लिए हानिकारक न हो। आथा खिलौने का चुनाव करते समय निम्नलिखित बातों का विशेष ध्यान रखें। टाइम्स खिलौनों का आकार इतना बड़ा हो कि बच्चे उन्हें निगल न सके और न ही अपने नाक, कान या आंख में डाल सके। खिलौनों के किनारे नुकीले होने की जगह गोलाकार और समतल होने चाहिए। नकीले खिलौनों से बच्चों को चोट लगने का भय बना रहता है। बच्चे अक्सर वस्तुओं को मुंह में डालते हैं, इसलिए यह देख लेना चाहिए कि खिलौने बनाने और रंगने के लिए प्रयुक्त सामग्री विषैली न हो। यदि खिलौने कपड़े के बने हैं तो कपड़े का रंग पक्का होना चाहिए। धातु के बने खिलौने छोटे बच्चों को चोट पहुंचा सकते हैं, इसलिए ये उन्हें नहीं देने चाहिए। खिलौने आसानी से टूटने वाले नहीं होने चाहिए। वे इतने मजबूत हों कि पटकने, चबाने अथवा दबाने से न टूटें। आइए अब हम एक साल से कम उम्र के शिशुओं के लिए खेल क्रियाओं के बारे में पढ़ें। यह खेल।
क्रियाएँ शिशुओं की क्षमताओं पर आधारित है, जो विकास के साथ साथ बढ़ती और अधिक जटिल होती जाती है। इसी कारण इस इकाई में वर्णित खेल क्रियाओं का क्रम सरल से कठिन की ओर है। पहले वर्ष को दो आय वर्गों में विभाजित किया गया है और प्रत्येक भाग के अंकल खेल क्रियाओं का वर्णन किया गया है। इस इकाई में जिन खेल क्रियाओं के बारे में आप पढ़ेंगे वे केवल कुछ उदाहरण मात्र हैं। आप शिशुओं के लिए इनके जैसी अन्य खेल क्रियाएँ आयोजित कर सकते हैं। ये खेल क्रियाएँ शिशुओं की योग्यता को जांचने के लिए नहीं बनाई गई है। शिशु इनमें तभी आनंद ले पाएँगे जबकि पालनकर्ता भी इनमें दिलचस्पी ले। कभी-कभी पालनकर्ता परेशान होती है और ऐसे समय में वह खेल में एक अच्छा साथी नहीं बन पाती। आगे के उपभाग में बताई गई खेल क्रियाएँ शिशु के मूल कौशलों के विकास में सहायक सिद्ध होंगी, जैसे कि आँखों को वस्तुओं पर केंद्रित करना, आँखों हाथों की गति में समन्वय स्थापित करना और विभिन्न वस्तुओं के बीच भेद कर पाना। इन खेल क्रियाओं द्वारा शिशु धीरे धीरे अपने आसपास के वातावरण की वस्तुओं के बारे में और अपनी क्षमताओं के बारे में जानेंगे। खेल क्रियाओं के दौरान अंतःक्रिया से शिशु को पालनकर्ता से स्नेहमयी संबंध भी स्थापित करने में सहायता मिलती है। दूसरे शब्दों में, यह खेल क्रियाएँ शिशुओं को अपने कौशलों का अभ्यास करने का और नए कौशल सीखने का मौका देंगी। बोध प्रश्न एक। एक, नीचे दी गई जगह में लिखिए कि आप निम्नलिखित शब्दों से क्या समझते हैं। क, संवेदनशीलता। ख, आत्मविश्वास। ग, लचीलापन। घ, बालकेंद्रित होना। दो, बच्चों के लिए खेल सामग्री का चयन करते समय आपको किन-किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। आप सुन रहे ऑडियो लर्न इग्नू को। ग्यारह दशमलव पाँच। एक छह माह तक के शिशुओं के लिए खेल क्रियाएँ। पहले वर्ष में विकास तीव्रता से होता है। लोगों के बीच रहकर, उनको देखकर, उनकी बातें सुनकर और उनके साथ अंतःक्रिया द्वारा शिशु बहुत कुछ सीखते हैं। इस अवस्था में ऐसी खेल बढ़ावा मिले। जन्मोपरांत नवजात शिशुओं को नए वातावरण में स्वयं को समायोजित करना पड़ता है। शिशु का अधिकांश समय सोते हुए बीतता है। भूख लगने पर, दर्द होने पर और गीला होने पर शिशुओं को असुविधा होती है। इस समय उनकी सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है सुविधा। इस कारण उनके रोने पर पालनकर्ता को तुरंत ध्यान देना चाहिए ताकि आसपास के लोगों के प्रति उनमें विश्वास की भावना पैदा हो सके। झुलाना, थपथपाना, गोदी में उठाना, हिलाना दुलाना शिशुओं को आनंद प्रदान करता है और इनसे उन्हें आराम भी मिलता है।
जब हम शिशुओं से कोमल स्वर में बात करते हैं या गुनगुनाते हैं तो उनको अच्छा लगता है। जब हम उन्हें गोदी में उठाते हैं और उनकी ओर देखकर मुस्कुराते हैं, तब उन्हें प्यार और स्नेह का एहसास होता है। यदि संभव हो तो काम करते समय शिशु को कहीं अपने आसपास ही रखें ताकि आवश्यकता पड़ने पर आप शीघ्रता से उसकी ओर ध्यान दे सकें। कई माताएँ शिशु के पालने से डोरी बाँध देती हैं और काम करते हुए समय-समय पर पालने को हिलाती रहती है। पहले एक दो महीनों में बच्चों को खिलौनों और खेल की आवश्यकता नहीं होती है। एक या दो महीने के अंत तक वे अपेक्षाकृत पहले से अधिक समय के लिए जागते हैं और क्रियाशील रहते हैं। अब आप उनके साथ कुछ खेल क्रियाएँ कर सकते हैं। आपको मालूम है कि शिशु ध्वनि के स्रोत को पहचान लेते हैं। कुछ निम्नलिखित खेल उनके इस कौशल पर आधारित है। आप इन्हें शिशुओं के साथ करके देखिए। किसी चम्मच, चाबी, झुनझुने या चूड़ियों से आवाज करके या ताली बजाकर शिशु का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश कीजिए। ऐसा करने पर वे ध्वनि की दिशा की ओर मुड़ेंगे और आपकी ओर ध्यान से देखेंगे। फिर आप दूसरी जगह जाकर पुनः कुछ आवाज़ निकालें। बालिका फिर से आपकी ओर मुड़ेगी। आप जानते हैं कि यदि कोई वस्तु धीमी गति से शिशुओं के पास हिल रही हो तो वे उसकी ओर भी आकर्षित होते हैं। अगर आप शिशुओं के सामने कोई वस्तु धीरे-धीरे हिलाएँगे तो वे उसकी ओर ध्यान से देखेंगे। इन खेल क्रियाओं से शिशु को आनंद मिलता है और वे मुस्कराकर और ध्वनियाँ निकालकर अनुक्रिया दिखाते हैं। ये क्रियाएँ ज्ञानेंद्रियों के विकास में सहायता करती हैं। वस्तुओं की ओर देखना इस उम्र के शिशुओं के लिए खास आकर्षण रखता है। सबसे पहली वस्तु जिनकी ओर शिशु ध्यान से देखते हैं, वह है उनके अपने हाथ। शुरू में वे थोड़े समय के लिए ही अपने हाथों को गौर से देखते हैं और फिर धीरे-धीरे ज़्यादा समय के लिए उन्हें देखते रहते हैं। तीन महीने की उम्र तक वे अपने हाथ को लगभग पाँच से दस मिनट तक देखते रहते हैं।
अगर आप उनके पालने से कोई खिलौना या वस्तु टांग दें तो वह उन्हें हिलते हुए देखते रहेंगे। अगर यह गतिशील खिलौना मधुर आवाज भी करे तो यह शिशु को और भी अधिक आकर्षित करेगा। वस्तुतः कोई भी खिलौना अथवा वस्तु जो रंगीन हो और शिशु के लिए हानिकारक न हो, उसके सामने रखी जा सकती है। वह उसे देखेंगे और उससे खेलेंगे। आप जानते हैं कि शुरू के महीनों में खिलौने शिशु से लगभग एक फुट की दूरी पर ही रखे होने चाहिए, क्योंकि इस दूरी पर रखी वस्तुएँ उन्हें स्पष्ट दिखाई देती है। इस उम्र में पालने पर खिलौने शिशु के ठीक ऊपर नहीं टांगने चाहिए, क्योंकि अभी वे अपने सिर को मध्य रेखा पर स्थिर नहीं रख पाते। पीठ के बल लेटे हुए शिशु अधिकांश समय अपनी दाईं या बाईं ओर नहीं देखते हैं, न कि सीधे ऊपर। इसलिए पालने पर खिलौने दाईं या बाईं ओर ही लटकाने चाहिए। हमारे देश के लगभग सभी प्रांतों में शिशुओं की तेल से मालिश करने का आम रिवाज है। इससे उनके शारीरिक विकास को प्रोत्साहन मिलता है और यह मां तथा बच्चे के बीच स्नेहमयी संबंध बनाने का अवसर भी प्रदान करता है। मालिश करते समय माता गनगनाती है और शिशु को झलाती है। इस स्नेहमयी अंतःक्रिया के प्रति शिशु खुश हो अनुक्रिया दिखाते हैं। आपने देखा होगा कि तीन महीने के शिशु अपने आसपास पड़ी वस्तुओं को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाते हैं। तकिया, भाई की कमीज, माँ के बाल जो भी उनके हाथ में आता है उसे पकड़ लेते हैं। पालने से लटक रहे खिलौनों की ओर भी वे हाथ बढ़ाते हैं और कभी-कभी पकड़कर उन्हें जोर से खींच लेते हैं। पालने से लटक रहे खिलौने बच्चों की पहुँच में होने चाहिए और किसी मजबूत चीज से बंधे होने चाहिए ताकि वे निकल न जाए। खिलौने सख्त सामग्री से नहीं बने होने चाहिए ताकि शिशु को चोट न पहुँचे। इस प्रकार खिलौनों को खींचने और पकड़ने के प्रयास में शिशु के हाथों और आंखों के तालमेल में सुधार आता है। इस उम्र तक शिशु अपने सिर को संभालना सीख जाते हैं। यदि शिशु को पाँच या दस मिनट पेट के बल लिटाया जाए तो उन्हें सिर संभालना आ जाता है। चूँकि अब वे अपना सिर संभाल कर ठीक ऊपर देख सकते हैं, अतः अब आप पालने से लटके खिलौनों को पालने के बीच सरका सकते हैं। चार माह की उम्र के आसपास शिशु करवट लेकर दूर पड़े खिलौनों को पकड़ने की कोशिश करते हैं। इस उम्र में शिशु गुदगुदी करने पर किलकारी मारकर हंसते हैं। इस खेल में न केवल शिशु को ही बल्कि पालनकर्ता को भी आनंद मिलता है। आप जानते हैं कि लगभग पाँच महीने के होने पर शिशु पैर मारने लगते हैं।
उनकी टांगों की मांसपेशियों में और बल आ जाता है। यदि अब आप उनकी दोनों टांगों को इकट्ठा पकड़ लें और उन्हें टांगे हिलाने न दें तो शिशु जोर से टांगे हिलाकर उन्हें छड़ाने की कोशिश करेंगे। पाँच माह के शिशु के साथ एक साधारण खेल निम्नलिखित तरीके से खेला जा सकता है। उसके पांव के पास एक नरम खिलौना रख दें। जब भी उसका पैर इससे टकराएगा वह बार-बार खिलौने को पैर से मारने की कोशिश करेगी। यही क्रिया एक खेल बन जाती है। पांचवें छठे महीने के दौरान शिशु पीठ से पेट के बल करवट आसानी से बदल लेते हैं। अतः जब वे पलंग पर लेटे हों तो चौकन्ने रहिए क्योंकि वे गिर सकते हैं। शिशु को अकेले छोड़ते समय या तो उन्हें जमीन पर लिटा दीजिए या पालने में। शिशु को अन्य लोगों के पास रहने का अवसर दीजिए ताकि वह उन्हें देख और सुन सके। शिशु के साथ अधिकाधिक समय बिताइए, बातें कीजिए, खेलिए, गुनगुनाइए और हंसिए।
आप जानते हैं कि इस उम्र के शिशु कजन करते हैं और अन्य ध्वनियों निकालने लगते हैं। शिशुओं की इन आवाज़ों के प्रति अनुक्रिया दिखाना आवश्यक है। जब आप शिशु की आवाज़ों की नकल करेंगे तो शिशु ऐसी ध्वनियों और अधिक निकालेंगे। शिशु की ओर देखते हुए यदि आप तरह-तरह की आवाज़ें निकालेंगे और नकल करेंगे तो वे हंसेंगे और किलकारियाँ मारेंगे। छह महीने के शिशु आसपास की वस्तुओं में दिलचस्पी दिखाते हैं। उनको ऐसी वस्तुएँ दें जिन्हें वे पिचका सकें, उठा सकें, दबा सकें और आसानी से पकड़ सकें। इस तरह वस्तुओं से खेलते हुए वे हाथों, पैरों, मुँह, शरीर से उनकी जाँच परख करते हैं। दिन में कुछ समय के लिए शिशु को कंधे से लगाकर गोदी में उठाना जरूरी है। इस प्रकार जब शिशु को आप कंधे से लगाएँगे तो वे और भी कई चीजें देख सकेंगे। जब माता पड़ोस में शिशु को अपने साथ लेकर जाती है तो शिशु को भी यह सामाजिक अनुभव अच्छा लगता है। छह महीने के आसपास शिशु सहारा लेकर बैठ सकते हैं और अपने आप को संतुलित रख सकते हैं। तकिए और गद्दियों का सहारा लगाकर बैठने में उनकी मदद कीजिए। अब आप और कई तरह की खेल क्रियाएँ आयोजित कर सकते हैं। एक आम खेल जो माता-पिता शिशु के साथ खेलते हैं, वह है उसे घुटनों पर बैठाकर झलाना। कुर्सी पर बैठे हुए आप शिशु को अपने पैरों पर बैठाकर भी झला सकते हैं। हम सबने इस।
प्रकार के कई खेल शिशुओं के साथ खेले हैं। क्या आप कुछ और ऐसे खेल सजा सकेंगे? धीमा मधुर संगीत सुनने में शिशुओं को मज़ा आता है। बच्चों के लिए कई लोरियाँ और कविताएँ हैं। क्या आपको अपने क्षेत्र में गाई जाने वाली ऐसी लोरियों या कविताएँ आती है? लोरी सुनते हुए शिशु लय और ध्वनि की पहचान करना सीख जाते हैं और इस प्रकार ये भाषा सीखने में सहायक होते हैं। बोध प्रश्न दो। एक, निम्नलिखित आय वर्ग के प्रत्येक शिशु के लिए आप जो खेल क्रियाएँ आयोजित करेंगे, उनकी सूची बनाइए। एक, नवजात शिशु। दो, एक से तीन महीने का शिशु। तीन तीन से छह महीने का शिशु। दो, निम्नलिखित का कारण बताइए। एक, दिन में कुछ समय के लिए बच्चे को कंधे के सहारे गोद में रखना। दो, लगभग पाँच महीने के बच्चे को अकेले छोड़ते समय पलंग की बजाय ज़मीन पर लिटाना। 11.5.2 सात से बारह माह के शिशुओं के लिए खेल क्रियाएँ। इन छह महीनों में शिशु अपने हाथों का अच्छा इस्तेमाल करना सीख जाते हैं, यानी कि अब वे वस्तुओं को हाथ में उठाकर उनकी जाँच परख कर सकते हैं। वे कुछ शब्द समझते हैं और सरल आदेशों का पालन भी कर सकते हैं, क्योंकि अब वे ज़्यादा सक्रिय होते हैं। आप अब उनकी खेल क्रियाओं में विविधता ला सकते हैं। अब तक शिशु और माता के बीच स्नेहमयी संबंध बन चुका होता है, इसलिए उन्हें माता के विशेष ध्यान की आवश्यकता होती है। छह महीने के शिशु बिना सहारे के बैठ सकते हैं। माँ उसके प्रति अब अधिक आश्वस्त होती है और अपना काम करते समय उसे अकेला खेलने देती है। बीच बीच में वह शिशु को देखती भी रहती है और ऐसा करते समय उससे बातें भी कर लेती है। शिशु को खिलौनों से खेलने के अवसर दीजिए। वे खिलौने जो आवाज़ करते हैं, शिशु को अधिक पसंद आते हैं। शायद आपने शिशु के साथ कभी ऐसा खेल खेला होगा जिसमें कि जितनी बार आपने शिशु को कोई चीज़ पकड़ाई होगी, उसने उसे फेंक दिया हो। ऐसे खेल शिशुओं को बहुत पसंद आते हैं और वे इन्हें बहुत देर तक खेलते रहते हैं। आपको शिशु के लिए महँगे खिलौने खरीदने की आवश्यकता नहीं है। आप उसे खेलने के लिए घर में पड़ी चीज़ें, जैसे कि गत्ते के डिब्बे, प्लास्टिक के बर्तन, धागे की खाली रीलें आदि दे सकते हैं। शिशु के खेलने के लिए रबड़ की गेंद अच्छी रहती है, क्योंकि वह धीरे से धकेलने पर ही दर तक चली जाती है। घर में रखे बेकार कपड़ों से भी बच्चों के लिए मज़ेदार खिलौने बनाए जा सकते हैं। नौ महीने के शिशु सरल निर्देशों को समझ सकते हैं। आप उन्हें अपने साथ कुछ कार्यों में भी व्यस्त रख सकते हैं। उदाहरण के लिए जब आप सब्ज़ी काट रही हों तो शिशु को आप एक एक कर सब्ज़ी पकड़ाने के लिए कह सकते हैं। आप शिशु के साथ इस प्रकार के कई खेल खेल सकते हैं, जिनमें एक दूसरे को वस्तुएँ पकड़ानी और लेनी हों। जो खिलौने आप उन्हें पकड़ाएँगे वे उनकी ओर हाथ बढ़ाएँगे और पकड़ने की कोशिश करेंगे। जब आप उनसे खिलौना ले लेंगे तो वे फिर आपसे लेने की कोशिश करेंगे। इस प्रकार जब शिशु खेल सामग्री के साथ जाँच परख करके खेलते हैं तो वे कारण और उसके प्रभाव के बारे में सीखते हैं, अपनी क्रिया और वस्तुओं पर उसके प्रभाव के बारे में जानने लगते हैं। जब शिशु घुटनों के बल चलने लगते हैं, तब वे एक जगह से दूसरी जगह जाने में रुचि लेते हैं। उन्हें घुटनों के बल चलने और खड़े होने के पर्याप्त अवसर दें। शिशु को सुरक्षा की ओट में सदैव पालने अथवा की में बिठाकर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करना उसकी क्रियाओं और अन्वेषण की इच्छा में बाधा डालता है। यदि आप शिशु से थोड़ी दूरी पर बैठकर उसे पुकारें तो वह खुश होकर आपके पास आएँगे। इस खेल से आप थक जाएँगे परंतु शिशु नहीं। खेलते हुए उनके चेहरे पर झलकती खुशी देखिए। इस उम्र के शिशु अपने बड़े भाई या बहन का भी पीछा करते हैं। लुक्का छिपी जैसे खेल ऐसी क्रियाओं से उभरते हैं और पहले वर्ष के अंत तक उन्हें ऐसे खेल काफ़ी रुचिकर लगने लगते हैं। यदि आप कहीं छुपकर उन्हें पुकारें तो वे आपको ढूँढने की कोशिश करेंगे और आपको ढूंढ लेने पर आनंदित होंगे। ऐसी खेल क्रियाएँ शिशु के सामाजिक और मानसिक विकास को बढ़ावा देती हैं। जब शिशु घुटनों के बल पर चलने लगते हैं तो उनके घूमने फिरने का क्षेत्र भी बढ़ जाता है। वे अब दूर पड़ी वस्तुओं तक पहुंचकर उनकी खोजबीन करने में समर्थ होते हैं। बाहर की दुनिया के बारे में जानकारी प्राप्त करने के अवसर देकर अन्वेषण की इस इच्छा को आप प्रोत्साहन दें। बाजार जाते समय या अपने पड़ोसी के घर जाते समय शिशु को अपने साथ ले जाए। उसे अन्य लोगों से मिलने दें और चीज़ों को जांचने समझने के अवसर दें। शिशु आपकी बात समझ सकते हैं और आपके सरल प्रश्नों का उत्तर इशारों द्वारा देकर आपको अपनी बात भी समझा सकते हैं। बाजार में शिशु को नई नई चीज़ें देखने को मिलती हैं, परंतु वहाँ के शोरगुल और भीड़-भाड़ के कारण शिशु भयभीत हो सकते हैं। संभवतः वे रोना भी प्रारंभ कर दें। ऐसे में उनको आश्वासन की जरूरत पड़ती है। नौ महीने के आसपास शिशु किसी वस्तु का सहारा लेकर खड़े हो जाते हैं। खड़े होने में उनकी सहायता कीजिए और कुछ कदम चलने के लिए उन्हें प्रोत्साहित कीजिए। जैसा कि आप जानते हैं, इस समय शिशु बालालाप भी करते हैं। अगर आप उनकी आवाज़ों की नकल करेंगे तो वे फिर से वही ध्वनि निकालेंगे और उत्साह से इस खेल को काफ़ी देर तक खेलते रहेंगे। आप शरीर के विभिन्न अंगों के नाम शिशु को बता सकते हैं और उनकी अंगुलियों, हाथ या पैर से खेल खेल सकते हैं। इन खेल क्रियाओं के दौरान जब आप शिशु को गुदगुदी करेंगे तो वे हंसेंगे। इस तरह की क्रियाएँ और खेल दोहराए। इससे शिशु धीरे धीरे क्रियाओं और शब्दों में संबंध बना सकेंगे। हमारे देश में शिशुओं के साथ खेले जाने वाले खेलों की प्रचुरता है। क्या आप किसी ऐसे खेल के बारे में जानते हैं? जब शिशु घुटनों के बल चलना शुरू करते हैं, तब माता को उनका अधिक ध्यान रखना पड़ता है। जो वस्तुएँ उन्हें हानि पहुँचा सकती हैं, उन्हें उसकी पहुँच से दूर रखना होगा। शीशे की बोतलें, दवाइयाँ, चाक और अन्य नुकीली चीज़ों को उनसे दूर रखना चाहिए। इसका अभिप्राय यह नहीं है कि शिशु को देखने और खेलने के लिए कोई वस्तु ही न दी जाए। खेल सामग्री ऐसी होनी चाहिए जो आसानी से न टूट पाए और शिशु को उससे चोट भी न पहुँच सके। कपड़े, रबड़ या लकड़ी के बने खिलौने बच्चों के लिए अक्सर सुरक्षित होते हैं। अब शिशु को लोरियाँ और कविताएँ और भी रुचिकर लगती हैं, क्योंकि अब वे उनमें प्रयुक्त शब्दों को कुछ कुछ समझने लगते हैं। लोरी सुनाते समय जो हाव भाव आप दिखाते हैं, शिशु उसकी नकल करेंगे। उनको सरल कहानियाँ सुनना भी अच्छा लगता है। यद्यपि उनको कहानी पूरी तरह समझ में नहीं आती, परंतु उनको आपके चेहरे के बदलते हाव भाव और स्वर परिवर्तन आह्लादित करते हैं। कहानियों और लोरियों को प्रतिदिन दोहराने से वे काफ़ी नए शब्दों से परिचित होंगे, जो उनके भाषा विकास में सहायक होगा। उपर्युक्त खेल क्रियाएँ शिशुओं की भाषा और ज्ञानेंद्रियों के विकास तथा क्रियात्मक क्षमताओं को प्रोत्साहित करेंगी। इनके द्वारा शिशु अपनी क्षमताओं के बारे में जानने लगेंगे। खेलते हुए पालनकर्ता के साथ अंतःक्रिया में शिशु को भावात्मक सुरक्षा का एहसास होगा। बारह तेरह माह की आयु तक आमतौर पर शिशु स्वयं चल सकते हैं, अपनी साधारण आवश्यकताओं के बारे में बता सकते हैं और कुछ शब्द बोल सकते हैं। वे कुछ लोगों को पहचान भी सकते हैं। स्नेहपूर्ण और अनुकूल वातावरण में शिशु का सर्वोत्तम विकास होता है। खेल क्रियाएँ आयोजित करते हुए पालनकर्ता को इस तथ्य का भी ध्यान रखना चाहिए कि शिशु को शांत वातावरण की भी आवश्यकता होती है।
आवश्यकता से अधिक क्रियाएँ और सामग्री देकर बच्चों को सीमा से अधिक प्रेरित नहीं करना चाहिए। 11.6 खेल सामग्री बनाने के कुछ तरीके। आइए अब हम घर में उपलब्ध चीज़ों से बच्चों के लिए कुछ खेल सामग्री बनाना सीखें। आपके घर में किस किस तरह की सामग्री उपलब्ध है? अखबार, लिफाफे, कपड़ों के टुकड़े, पुरानी ऊन, पुरानी किताबें, डायरिया, डिब्बे, साबुनदानी, प्लास्टिक की बोतलें आदि कुछ ऐसी वस्तुएँ हैं जो घर में आसानी से मिल जाती हैं। क्या आप इस सूची में कुछ और वस्तुओं के नाम जोड़ सकते हैं जो आपके घर में उपलब्ध हैं? एक साल से कम उम्र के शिशु के लिए आपको ऐसी खेल सामग्री की आवश्यकता होगी जो गतिशील हो, आवाज़ करती हो, कोमल हो और शिशु की पकड़ में आसानी से आ सके। गतिशील खिलौने। पुरानी पत्रिकाएँ, किताबें, अखबार या कार्ड लीजिए और इनमें बने रंगीन चित्रों को काटिए। इन चित्रों को एक मोटे कागज़ पर या गत्ते या फिर कार्ड पर चिपका दीजिए। अब इनके एक कोने में छेद करके डोरी बाँध दीजिए। अब आपके पास एक ऐसा खिलौना तैयार है, जिसे आप कहीं भी टांग सकते हैं। कुछ ऐसी वस्तुएँ जो कि आवाज़ करती हों जैसे कि चूड़ियाँ, सीपियाँ, छोटी घटिया और बोतलों के ढक्कनों को इकट्ठा करके एक साथ धागे में पिरो लीजिए। जब आप इसे पालने से टांगेंगे तो यह हवा के साथ साथ हिलेंगी और शिशु का ध्यान आकर्षित करेंगी। रंगीन कागज़ से बनी पेपर चेन आकर्षक होती है। कागज़ के कई पतले और छोटे छोटे टुकड़े काटिए। एक टुकड़े को लेकर उसके दोनों किनारे एक साथ चिपका लें, जिससे कि एक छल्ला सा बन जाए। दूसरे टुकड़े को इस छल्ले में से निकालकर उसके भी दोनों किनारे चिपका लें। इस तरह बारी बारी से बाकी टुकड़ों के साथ भी यही करें। इस तरह जोड़ने से आपके पास एक लंबी रंगीन चेन तैयार हो जाएगी। इस खिलौने को आप लकड़ी की छड़ अथवा हैंगर में लटका सकते हैं। आवाज़ करने वाले खिलौने। झनझुना बनाने के लिए कोई भी गत्ते या प्लास्टिक का डिब्बा, छोटी प्लास्टिक की बोतल या माचिस की खाली डिब्बी लें और उसमें कुछ पत्थर की छोटी गोटियाँ, बीज या बटन भर दें। इस डिब्बे को अच्छी तरह से बंद कर दें ताकि शिशु के हाथ में आने से ये बल न सके। इसमें छेद करें और उसमें एक डंडी लगा दें। इस डंडी को अच्छी तरह चिपका दें ताकि वह निकल न सके। आइए शिशु के लिए एक ड्रम बनाए। एक छोटा टिन का बंद डिब्बा लें और उसके ऊपर तथा नीचे की तरफ़ छेद कर दें। इसके अंदर से एक मोटा धागा निकालकर उसके दोनों किनारों पर गांठ बाँध दें ताकि वह निकल न सके। धागे के बाहर वाले हिस्से पर दो या तीन मोती लटका दें। अब आप जब टिन को हिलाएँगे तो मोती टिन के डिब्बे से टकराकर आवाज़ करेंगे। हाथ में पकड़ने वाले खिलौने।
कपड़े के खिलौने इस प्रकार बनाए जा सकते हैं। कोई कपड़ा लें और उसे दो बराबर हिस्सों चौकोर या गोल आकार में काट लें। दोनों को एक साथ सिल लें और उसमें रुई या बीज भरने के लिए थोड़ी सी जगह छोड़ दें। यह भरने के बाद इस छेद को भी सिल दें। इस पर बटन, मोती या कपड़े के टुकड़े से पशु पक्षी अथवा लड़के लड़की की शक्ल बना दें। कपड़े पर आप पेंट या कढ़ाई भी कर सकती हैं। बोध प्रश्न तीन। एक, आठ से बारह माह के बीच की आयु के शिशु के लिए तीन खिलौने अथवा खेल सामग्री के नाम बताइए। यह भी बताइए कि आपने इनका चयन क्यों किया। ग्यारह। सात, सारांश। इस इकाई में आपने पढ़ा कि बच्चों के साथ सफल अंतःक्रिया पालनकर्ता के व्यक्तित्व से सुनिश्चित होती है। उचित देखभाल के लिए पालनकर्ता में समुचित ज्ञान, उचित अभिरुचि और कौशलों का होना आवश्यक है। पालनकर्ता को संवेदनशील, बच्चों की आवश्यकता के प्रति जागरूक और उनकी मनस्थिति के प्रति अनुक्रियाशील होना चाहिए। उसे एहसास होना चाहिए कि एक बच्चा दूसरे से भिन्न है। इससे वह बच्चों के लिए अनुकूल खेल क्रियाओं का संगठन करने में सफल होगी। उसमें आत्मविश्वास का होना जरूरी है और उसमें सही तथा सार्थक फैसले लेने का साहस होना चाहिए। पालनकर्ता के दृष्टिकोण में लचीलापन और सुझावों के प्रति संग्रहणशीलता खेल क्रियाओं को सफल बनाती है। पालनकर्ता को बाल केंद्रित होना चाहिए। इसके अतिरिक्त शिशु गृह और शाला पूर्व केंद्र के कार्यकर्ता के लिए माता-पिता के साथ संपर्क बनाए रखना भी आवश्यक है। पालनकर्ता को बच्चों की स्वास्थ्य संबंधी देखभाल और विकास के मूल तत्वों की जानकारी भी होनी चाहिए। इस इकाई में शिशुओं के लिए उचित खेल सामग्री और क्रियाओं के बारे में भी चर्चा की गई है। खेल सामग्री का आकर्षक, सुरक्षित और बच्चों की उम्र के अनुकूल तथा किफ़ायती होना आवश्यक है। इस इकाई में जिन क्रियाओं की चर्चा की गई है, वे शिशुओं की योग्यताओं पर आधारित हैं। नवजात शिशु की सबसे पहली आवश्यकता है आराम, ताकि वह नए वातावरण के अनुसार अपने आप को समायोजित कर सके। धीरे-धीरे पालनकर्ता संवेदी और क्रियात्मक विकास के लिए क्रियाएं संगठित कर सकते हैं। जैसे ही शिशु घटनों के बल चलना शुरू करते हैं, उन्हें तरह-तरह की वस्तुएं और अनुभव प्रदान किए जा सकते हैं। खेल क्रियाओं का लक्ष्य सर्वांगीण विकास को बढ़ाना है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो।